प्रिम इंडिया की तिकच खिलाडी महिंदर सिंग धूनी के सन्यास को लेकर तमाम तरह की अटकले चल रही है। यहीं नहीं माना जा रहा कि विश्वकप के बाद धूनी सन्यास लेंगे। अब इसी बीच धोनी के सन्यास को लेकर श्रिडंका के तिकच खिलाडी लसित मलिंगा ने भी बड़ा बयान देने का काम कर दिया है दोस्तों आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे इस चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब जरूर करें इसके साथ ही मलिंगा ने कहा कि मेरे खयाल से एमस धुनी को एक या दो साल और खेलना चाहिए पिछले दस सालों से खेल के सर्वश्रेश्ट फिनिशर रहे हैं जिन नहीं लगता कि भविशे में कोई उन्हें मात दे पाएगा उन्होंने ये वक्त खिलाडियों को अपना अनुभव बाढ़ने की जरूरत है कि कैसे परिस्तितियों को समालना है अरब के पास सेमस धूनी का शांदार अनुभव है मेरे ख्याल से यही वज़ा है कि वो इतनी सफल टीम है वो किसी को भी प्रतियोगिता में हरा सकते हैं गोड़ तलब है कि विश्वक अप में टीम इंडिया सेमी फाइनल में पहुँच कई है लेकिन उसे अपना आखरी लेक मुकाबला श्री लंका के खिलना है इस मुकाबले से पहले लेसित मलिंगा ने धूनी को लेकर बड़ा बायान देने का काम किया है श्री लंका के लिए वैसे तो विश्वक अप का सफर इतना जादा अच्छा नहीं रहा फिर भी माना जा रहा है कि अंते मैच में वो भारत को कड़ी चुनोती दे सकता है साथी इस मुकाबले में लेसित मलिंगा पर सब की नज़रे होंगी क्योंकि उनका आखरी विश्वक अप मैच हो सकता है तो कैसी लगी ये खबर कमेंट करके जरूर बताएं धन्यवाद